नमस्कार दोस्तों, SRE ONLINE HUB के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसरो के विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर्स की ओर से जो 14 जुलाई 2021 को टेक्नीशियन बी इलेक्ट्रीशियन पोस्ट के लिए एग्जाम हुआ था। आज हम उसी क्वेश्चन पेपर को कंप्लीट डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले भी हम टेक्नीशियन बी इलेक्ट्रीशियन के जो ये क्वेश्चन पेपर है इसका हम पार्ट वन बना चुके हैं, जिसमें हमने क्वेश्चन वन से लेकर क्वेश्चन नंबर 25 तक डिस्कस किए थे, जो कि बाइलिंगल थे, हिंदी इंग्लिश दोनों में हमने डिस्कस किए थे। अब यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर क्वेश्चन नंबर 50 तक डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। ये वीडियो उन लोगों के लिए हेल्पफुल है जो टेक्नीशियन बी इलेक्ट्रीशियन के लिए एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। और दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि ऐसा ही helpful videos, technical non technicals की वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 26 है, नीचे दिए गए परिपथ में सेल से ली गई धारा कितनी है? गैल्वेनोमीटर जी प्रतिरोध 10 ओम है। What is the current drawn from the cell in the circuit shown below? The galvanometer G resistance is 10 ohm. तो यहाँ पर ये दोस्तों एक सर्किट दिख रही है, इसमें आपको गैल्वेनोमीटर का जो आपको वैल्यू है वो बताना है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 0.9 मिली एम्पेयर। अगला प्रश्न है, एक श्वसित्र में सिलिका जेल की नमी की मात्रा संतृप्त हो जाती है तो उसका वर्ण डैश में परिवर्तित होता है। When moisture content of silica gel is a breather gas gets saturated, its color change from। इसका सही आंसर है option number B blue to pink, नीला से गुलाबी। क्वेश्चन नंबर 28, 40 वोल्ट औसत वोल्ट से युक्त एक अर्ध तरंग परिशोधित साइन वेव को 40 ओम प्रतिरोधक से होकर ले जाया जाता है। प्रतिरोधक में क्षयित शक्ति का क्षयित शक्ति क्या है? A half wave rectified sine wave having an average value of 40 volt is passing through a 40 ohm resistor. What is the power dissipated in the resistor? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 98.5 वॉट। अगला प्रश्न है 195 into 195 plus 2 into 195 into 5 plus 25 की वैल्यू क्या होगी? What is the value? The value of 195 into 195 एक न्यूमेरिकल है दोस्तों, आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं, जिसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी 40,000। क्वेश्चन नंबर 30, संपूर्ण लोड पर एक ट्रांसफार्मर का लौह ह्रास आयरन लॉस 40 वॉट है, अर्ध लोड पर लौह ह्रास कितना होगा? A transformer has 40 watt as iron loss at full load. What is the loss at what is the iron loss at half load? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 400 वॉट।
प्रश्न नंबर इकतीस, नीचे दिए गए परिपथ में बीटा निन्यानवे है और वी बी ई बराबर जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट है। संग्राही धारा के मान का पता लगाएँ। In the circuit given below, beta equal to 99 and the VBE is equal to 0.7 volt. Find the value of collector's current. इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, zero point nine nine milli amps. Question number बत्तीस, एक त्रेधा तरंग कुंडली में कितने समांतर पथ होते हैं? How many parallel path are there in the triplex wave winding? सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी छः। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, सेलिएंट ध्रुव प्रत्यावर्तित पर डैम्पर कुंडलन, damper winding on salient pole alternator is, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ध्रुव फेस पर प्रदान किया जाता है, provided on the pole face. अगला प्रश्न है दोस्तों, दोस्तों यदि वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही साथ अपने सुझाव हमें कमेंट ज़रूर करें यदि आपके कोई क्वेश्चन हैं और यदि आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें। अब दोस्तों अगला प्रश्न है, किसी वर्ग के, किस वर्ग के प्रवर्धक यानी एम्पलीफायर में अधिकतम विरूपण होता है? Which class of amplifier has the maximum distortion? तो इसका सही आंसर है option number D, class C. प्रश्न नंबर पैंतीस, चेतावनी चिन्ह के लिए प्रयुक्त वर्ग खाली स्थान है, डैश है। The colour use for the warning sign is, सही आंसर है option number A, yellow background and black border and symbol. Question number छत्तीस, चार से एक मक्स का out, output, the output of the four to one mux is, इसका सही आंसर है option number B, X plus Y का बार। प्रश्न नंबर सैंतीस, एस एल आई बैटरी में एस एल और आई का मतलब क्या होता है? तो इसका सही आंसर है option number B, starting, lightning और इग्निशन। प्रश्न नंबर अड़तीस, एक अतियौगिक डीसी जनरेटर में वोल्टता नियमन हमेशा डैश होता है। In an over compound DC generator the voltage regulation is always, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऋणात्मक, नेगेटिव। प्रश्न नंबर उनचालीस, एक ट्रांसफार्मर द्वितीयक की दस फेरे के साथ दस मिली वेबर अधिकतम एक ज्वाविक्रिय फ्लक्स फ्लेक्स जोड़ता है। द्वितीयक की प्रेरित ईएमएफ के आरएमएस मान का परिकलन कीजिए। सप्लाई आवृत्ति पचास हर्ट्ज है। A sinusoidal flux of 100 milli weber maximum, जो कि उसकी वैल्यू है, लिंक with 10 turns of a transformer secondary. Calculate the RMS value of the induced EMF in the secondary supply frequency is 50 hertz. इसका सही आंसर है option number D triple eight volt, I am sorry triple two volt. प्रश्न नंबर चालीस, पचास हर्ट्ज सप्लाई के साथ जोड़े गए 950 आरपीएम के आरपीएम पर चलती छह ध्रुवी तीन कला प्रेरक मोटर की घूर्णक धारा आवृत्ति क्या है? What is the rotor current frequency of a six pole three phase induction motor running at 950 RPM while connected to 50 hertz supply? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी 2.5 हर्ट्ज। क्वेश्चन नंबर 41, 490 गणित काउंटर में से विभाजित के लिए कितने फ्लिप फ्लॉप की ज़रूरत पड़ती है? A divide by 490 counter require how many flip flop? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 9। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 42, चित्र में दिखाए गए परिपथ का निर्गम आउटपुट वाई क्या है? The output Y of the circuit shown in the figure is, आप सर्किट ये देख सकते हैं दोस्तों। अभी उसका आंसर है, वो आंसर है option number D, A A into B into C plus D plus E. अगला प्रश्न है दोस्तों, दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन ज़रूर कर लें, क्योंकि जो भी न्यू नोटिफिकेशंस आते हैं हमारे वीडियोस के, किसी वैकेंसी के या कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आता है तो वो उसका PDF हम हमारे टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर सकते हैं। तो आप यदि आप उसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहाँ से जाकर उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर 43 है, एक उच्च आई ट्रांसफार्मर की प्राइमरी के प्रति फेरे पर वोल्टता द्वितीयक के प्रति फेरे पर वोल्टता डैश है। The voltage per turn of the primary of the step up transformer is dash the voltage turn per turn of the secondary. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए समान, same is. Question number 44, अंतर्वेशों में कुंडलन डैश में संयोजित किए जाते हैं। Windings on interpoles are connected in. इसका सही आंसर है option number C series with armature, कवच के साथ श्रेणी में। क्वेश्चन नंबर 45, चालीस S W G copper wire की सन्निकट फ्यूज धारा लगभग डैश है। Approximate fusing current of 40 S W G copper wire is. इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 3 एम्पियर।
क्वेश्चन नंबर छियालीस, एक एसी परिपथ में किलो वोल्ट एम्पियर पर किलोवाट या किलोवाट का अनुपात डैश है। In AC circuit the ratio of kilowatt ampere to kilowatt is, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर सैंतालीस, electrolyte used in nickel cadmium battery is, nickel cadmium battery में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य डैश है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए के ओ एच, और इसको मे बी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं। प्रश्न नंबर अड़तालीस, जब लेड अम्ल सेल को अवशोषित किया जाता है तो विद्युत अपघट्य का घनत्व, when a lead acid cell is discharged, the density of the electrolyte is, सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पहले बढ़ता है और फिर कम होता है, first increase and then decrease. Question number उनचास, निम्नलिखित में से किन परिस्थितियों में आरसी श्रेणी परिपथ में संधारित्र के आर पार वोल्टता रैखिक रूप से बढ़ती है? In RC series circuit the voltage across the capacitor increase linearly under which of the following conditions? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चार्जक स्रोत से लिया गया धारा स्थिर है, current drawn from the charging source is constant. प्रश्न नंबर पचास, निम्नलिखित उपकरणों में से किसकी सुरक्षा के लिए एल श्रेणी के एमसीबी का मुख्य रूप से उपयोग किया जाता है? सही आंसर है इसका option number C, geyser. L series MCB is mainly use to protect which of the following equipment? सही answer option number C, geyser. तो दोस्तों यहाँ तक हमने कुछ कुल पचास क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। आगे भी इसके लगभग तीस क्वेश्चन और बचे हैं, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में एक ही पार्ट पे कवर कर लेंगे। आई होप आपको ये पार्ट अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसरो के रिगार्डिंग जो भी प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स होते हैं वो उन पर हम वीडियोस बना रहे हैं। और आपका जो भी कमेंट रहेगा कि नेक्स्ट वीडियो किस पे बनाना है, आप हमें कमेंट ज़रूर करें, तो उस पर भी हम जो है वो वीडियोज़ बनाएंगे। और जो भी आपके क्वेश्चन हैं प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें और ऐसे वीडियोस प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम आपके लिए हमेशा ऐसे जेन्युइन कंटेंट्स लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।